विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्न आसुव। नमस्ते, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आप देख रहे हैं वैदिक चैनल पर विशेष कार्यक्रम यज्ञ के ज्ञान विज्ञान और प्रतिदिन की भांति जो यज्ञ के अलग अलग पहलू हैं, उनके जो लाभ हैं और यज्ञ चिकित्सा से क्या अलग अलग रोगों का निदान हो सकते हैं, तो इस विषय पर हम प्रतिदिन चर्चा कर रहे हैं। तो इस चर्चा में पुनः उपस्थित पूज्य Swami yagyadev जी। नमस्ते स्वामी जी। आज हम जो शरीर में सूनापन आ जाता है, कहीं ना कहीं उसको लोग पक्षाघात के रूप में भी देखते हैं और इसके कारण से हमारे जो चलना फिरना है, हमारे जो कार्य है, किसी प्रकार की जो सेवा है, सारे बाधित हो जाते हैं और हम अंतिम में बेड पर आ जाते हैं। और ऐसे भी स्थिति आ जाती है कि शरीर ही पूरा शून्यपन, दूसरों का सहारा लेना पड़ता है, सब खान पान भी दूसरे के सहारा ही हम लेते हैं। तो इस प्रकार के जो रोग है, शरीर में जो सूनापन है, जो शून्यतापन है, उसको कैसे यज्ञ चिकित्सा से दूर कर सकते हैं, आइए पूज्य स्वामी जी से जानते
जी स्वामी जी, आपने निश्चित रूप से जो बात रखी है वो एक बहुत बड़ी समस्या है और इस प्रकार का सूनापन या पक्षाघात, लकवा आदि से लेकर के कुछ ऐसे रोग हैं जो सब इसके अंतर्गत आते हैं इन समस्या के।
हैं। जी।
और पूरी दुनिया में देखें तो 28% से भी ज़्यादा लोग इन बीमारियों से पीड़ित रहते हैं, जो डब्ल्यू एच ओ के आंकड़े हैं उसके आधार पे।
जी।
और ये बीमारी एक ऐसी बीमारी है कि आम बीमारी बनती जा रही है। आज हम घर घर में जाएं तो किसी न किसी को, किसी को गर्दन में ऐसा है, किसी को हाथ में, कंधे में, घुटनों में, और कहीं ना, हाँ, मतलब इस प्रकार की अकड़न जकड़न और सुन्नपन होना एक विशेष रूप से।
शरीर में अकड़न जकड़न आ जाती है। जी जी।
और ये जो बीमारियां हैं हम आयुर्वेद ग्रंथों के आधार पे देखें तो आयुर्वेद में तीन दोष गिनाए गए हैं, वात, पित्त और कफ।
हम्म। कफ, जी।
उसमें जो वात है वो वात दोष जब विकृत हो जाता है या वात दोष बढ़ जाता है, उसके कारण से होने वाले जो रोग है उसके अंतर्गत ये आता है।
हम्म। जी। अच्छा।
और वा, वात दोष का विकृत होना या बढ़ जाना, उसके कारण ये बीमारियां होती हैं।
मूल कारण वात है। अच्छा जी। हम्म।
अब वात दोष कैसे विकृत होता है, कैसे बढ़ जाता है, तो उसके लिए बहुत सारे कारण हैं।
हम्म।
सबसे पहला कारण हम सामान्य देखें तो हमारा जो माता-पिता के द्वारा प्रदत्त ये हमारा शरीर है, वो शरीर में जन्म से ही एक हमारी वात पित्त या कफ या वात पित्त या पित्त कफ या इस प्रकार से हमारी एक प्रकृति रहती है।
जी।
और उस प्रकृति में ये एक तो सामान्य रूप से व्यक्ति का पहले से ही बात प्रकृति हो, दूसरा कि उनका जो खान पान है, जो वो खा रहे हैं, वो आहार विहार जो कर रहे हैं, वो आहार उनका कैसा है।
जी। हम्म। अच्छा।
क्योंकि आहार में भी जैसे मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय, ये छह रसों के आधार पे हमारे आयुर्वेद ग्रंथों ने सभी आहारों को बांटा है।
षड्रस जी। जी जी।
पूरी धरती पर जितने भी पदार्थ है उसको हम चखेंगे या उसके अंदर रसों के रूप में हम देखेंगे तो तीन और तीन छह, छह रस ही हमें मिलेंगे।
प्रधानता से मिलेंगे। जी।
उसमें किसी में एक रस होगा, किसी में दो होंगे, किसी में तीन होंगे, और जो उससे भी ज्यादा है तो उसको रसायन के रूप में देखा गया, जैसे हर हरड़ है, आंवला है, लहसुन है, ये दो तीन पदार्थ ऐसे हैं जिसमें चार चार पांच पांच छह छह रस तक होते हैं एक साथ, उसको रसायन कहे गए हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो ये जो पदार्थ हैं उसमें जैसे कटु, तिक्त और कषाय।
हम्म।
कटु अर्थात जो तीखी चीजें होती हैं, जैसे लाल मिर्च आदि, हरी मिर्च, या जो तीखा स्वाद है।
अदरक अदरक दूसरे में आते होंगे।
हाँ, तो एक तो तिक्त, कटु, तिक्त और कषाय। तो कटु, कटु के अंदर जो तीखी चीजें हैं, और तिक्त, तिक्त मानी आयुर्वेद के अनुसार ये उल्टा होता है,
जी जी जब हम लोग भाषा में सुनते हैं तो कटु मतलब कड़वा अर्थ लेते हैं और तीख।
कड़वा मानते हैं। और यहाँ पे कटु का अर्थ है तिक्त और तिक्त का अर्थ है कटु, कड़वा।
हम्म।
तो जो कड़वा है, चाहे वो करेला है या करेला से लेकर के और भी जैसे नीम आदि से लेकर के और भी चीजें जो कड़वे, कड़वे नहीं, गिलोय तो त्रिदोष शामक होती है क्योंकि अपवाद है।
गिलोय है। अच्छा।
जैसे मधु, मधु भी एक अपवाद है। सामान्य रूप से हम समाज में देखें तो मधु कैसा होता है, मीठा।
मीठा।
और सामान्य रूप से बात क्या कही जाए कि मीठी चीज खाने से क्या होता है, कफ बढ़ता है, कफ की वृद्धि होती है।
हम्म।
लेकिन उसी जगह पे हम मधु का यदि सेवन करते हैं या मधु लेते हैं तो मधु कफ का विशेष रूप से नाश करने वाला होता है। इसलिए आयुर्वेद में कफ के नाश के लिए सर्वोत्तम औषधियों में से एक औषधि कफ को माना है, ओ मधु को।
तो मधु स्वामी जी शहद ले रहे हैं कि कुछ मीठा?
शहद, शहद ना, मधुमक्खी के द्वारा बनाया गया जो शहद होता है, हनी,
अच्छा। उस मधु से कफ का निवारण होता है।
हाँ, कफ का निवारण होता है।
जी।
तो यहाँ पे जैसे मीठा होते हुए भी वो नहीं, इसी प्रकार से गिलोय कड़वी होती है, लेकिन कड़वे होते हुए भी उसका एक विशेष स्वभाव है, तीनों दोषों को सम अवस्था में लाएगी, क्योंकि उसके अंदर और भी ऐसे केमिकल्स, रसायन हैं जो इसको तीनों दोषों को सम अवस्था में लाते हैं।
अच्छा।
लेकिन जैसे नीम है, आप नीम भी आरोग्यवर्धक है, लेकिन उसको आप वात बढ़ा हुआ है और खाएंगे तो और वात बढ़ जाएगा। करेला है, आप खाएंगे तो और वात बढ़ जाएगा।
अच्छा।
और जिसको सामान्य सामान्य ऐसे दर्द रहते हैं और उन्होंने इसको खा लिया तो और अधिक बढ़ जाएगा, वो फिर उसको समन नहीं करेगा, वो बढ़ाएगा।
हम्म हम्म। अच्छा।
इसलिए कटु, तिक्त और कसेले रस वाले जो पदार्थ होते हैं, कसेले में जैसे सुपारी, कत्था आदि जो स्वाद होता है, इस प्रकार के जो टेस्ट, स्वाद, रस वाले जो पदार्थ हैं, उन रसों का सेवन करने से वात बढ़ता है। राजमा है, चना है, इस प्रकार के जो रूखे जो पदार्थ हैं, शुष्क जो पदार्थ हैं, या जिसके अंदर रुक्षता है विशेष करके।
इसमें आव आंवले को भी ले सकते हैं कसाय।
आंवला कसेला रस वाला तो होता ही है स्वामी जी, लेकिन उसमें पाँच रस होते हैं। तीखे रस को छोड़ करके पाँच रस होते हैं उसमें। तो इसलिए आंवले को हम इसके अंतर्गत ले भी सकते हैं और नहीं भी ले सकते, क्योंकि ये रस है भी, लेकिन उसके साथ चार रस और भी हैं। इसलिए उसको हम खाएँगे तो उसका एक अलग ही इफ़ेक्ट, अलग ही प्रभाव हमें मिलेगा।
अच्छा।
तो इसलिए हमें उससे बचना चाहिए। तो यहाँ पे मधुर, अम्ल, लवण और कटु तिक्त कसाय जो छह रस बताए, उसमें कटु, तिक्त और कसाय, इन तीन रस जिन जिन पदार्थों में, खाद्य पदार्थों में मिलता है, उन पदार्थों को हम अधिक मात्रा में यदि खाएँगे तो हमारे शरीर में वात बढ़ जाता है।
जी। हम्म। अच्छा।
चाहे उनकी मूल प्रकृति कफज हो या पित्तज हो, फिर भी यदि ये पदार्थ उन्होंने अधिक मात्रा में सेवन कर लिया तो ये बीमारी उनकी बढ़ जाएगी।
जी।
तो इसलिए उनको इस चीजों से बचना चाहिए। दूसरा, ये आहार के साथ एक तो आहार हम लेते हैं भोजन के रूप में, जो इसमें पदार्थों में हम रस देकर के वो करें।
जी।
दूसरा, हम आहार लेते हैं वायु के रूप में, श्वास के माध्यम से, जो 24 घंटा तीन सौ पैंसठ दिन हम श्वास लेते हैं ये इस रूप में, तो ये भी हमारा एक विशेष आहार है।
गै गैस रूप में।
तो जो ऋतु होती है, ऋतुओं के आधार पे वर्षा ऋतु, शरद ऋतु और उष्ण गर्मी की ऋतु है, इन तीनों तीनों ऋतुओं के आधार पे जो ये वायुमंडल का जो समुद्र है उसके अंतर्गत भी वात, पित्त और कफ जो तीनों दोष है बढ़ते घटते रहते हैं, बढ़ जाते हैं और घट जाते हैं।
ग्रीष्म जी। हम्म।
जैसे अभी शीत ऋतु आई, तो इस शीत ऋतु में अभी कफ दोष विशेष रूप से वायुमंडल में ही बढ़ जाता है और उस वायु को हम 24 घंटा लेते हैं तो हमारे शरीर में भी कफ बढ़ेगा।
अच्छा। जी।
इसलिए आप देखेंगे कि ये शीत ऋतु जैसे ही आती है तो आप हॉस्पिटलों में जाएँगे तो शीत से संबंधित जो रोग होते हैं, कफ बढ़ना या कफ से संबंधित जो रोग होते हैं, ऐसे रोगी हमें विशेष करके देखने को मिलेंगे हॉस्पिटलों में, ज्यादातर मात्रा में, पिचहत्तर से ज्यादा मात्रा में।
जी।
और इसी प्रकार से गर्मी की ऋतु आएगी। अब गर्मी की ऋतु में वायुमंडल के अंदर ही पीत दोष बढ़ जाता है और उसमें हम 24 घंटे श्वास लेते हैं तो वो हमारे शरीर में भी बढ़ जाता है और उसमें भी हमने फिर पीत दोष को बढ़ाने वाले कुछ आहार भी ले लिया तो और तेज हो जाएगा।
और बढ़ जाएगा जी।
उसमें भी किसी की पीत प्रकृति भी है, जन्मजात पीत प्रकृति है, ऐसा आहार भी ले लिया और वो ऋतु भी चल रही है, फिर वो प्रकोपित हो जाता है।
अच्छा।
तो वो प्रकोपित होने पर फिर इतने सारे रोग होते हैं और उसको ठीक करना भी मतलब बहुत ही कठिनाई हो जाती है उसमें।
हम्म हम्म।
तो ये जो पित्त है वो गर्मी के ऋतु में बढ़ जाता है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए उस समय वो जो वायु है, पहले तो आहार में हम परिवर्तन करें और दूसरा वायु में, और तीसरा जो है वर्षा ऋतु आएगा।
जी।
तो वर्षा ऋतु में वात दोष सर्वाधिक रूप से वायुमंडल में बढ़ जाता है और उसमें हम श्वास लेते हैं और रहते हैं तो वो वात दोष वायु के माध्यम से हमारे शरीर में ज्यादा बढ़ जाएगा। जैसे हमने स्थूल पदार्थों को, आहार को हम ग्रहण करते हैं और उसको वात दोष वाले पदार्थों को अधिक ग्रहण करते हैं, जैसे शरीर में बढ़ जाता है, ऐसे ये हमारा आहार है वायु, उसको लेते हैं तो वो भी बढ़ जाता है। तो ये जो हम बीमारी की बात कर रहे हैं कि शरीर का सुन्न हो जाना, लक पैरालिसिस, पार्किंसन या पक्षाघात या शरीर का सुन्न हो जाना, ये जो ये जो सारी घटनाएँ होती हैं वो सारे हैं वात से संबंधित रोग। उसमें क्या होता है कि एक तो पहले ही व्यक्ति की वात प्रकृति है, मान लो जन्मजात ही, मान लो कि दूसरी भी है, फिर तो फिर वो जो आहार विहार है उनका, वो आहार में उनका जो रुक्ष पदार्थ है जो वात को बढ़ाने वाले हैं, जैसे चना है, मटर है, राजमा है, इसी प्रकार से जो शुष्क सब्जियाँ हैं जिसमें तेल या घी आदि का प्रयोग ना किया गया हो।
जी।
इसलिए हमारे आयुर्वेद में जो सब्जी आदि बनाने का जो विधान है वहां पे तेल और घी आदि का प्रयोग सब्जी के लिए, क्योंकि सब्जी, हर सब्जी रुक्ष होती है और रुक्ष होने के कारण वो वात दोष को बढ़ाती है और वात दोष के शमन के लिए आयुर्वेद में सर्वोत्तम जड़ी बूटी औषधि के रूप में कुछ देखा गया है तो वो देखा गया है तेल।
जी। अच्छा।
और इसीलिए वो रुक्ष के अंदर हम क्या डालते हैं, तेल डाल करके उसको पकाते हैं।
तेल।
पकाते क्या हो गया, उसका जो वात दोष है वो पहले ही कंट्रोल हो गया और उस सब्जी को हम खाएँगे तो हमारे लिए हितकर हो जाएगा। तो इसलिए वहां पे कॉम्बिनेशन, एक नुस्खे, एक योग पूरे बताए गए हैं, ये पूरे एक वैज्ञानिक तरीका है।
जी जी।
तो इस प्रकार से आयुर्वेद में बताया गया है। तो ये जो वर्षा ऋतु है, वर्षा ऋतु में एक तो हमारी मान लो प्रकृति है वात, उसमें भी वर्षा ऋतु में हम श्वास ले रहे हैं, वर्षा ऋतु में वात दोष वैसे ही वायुमंडल में बढ़ा हुआ है और उसको हम निरंतर श्वास के माध्यम से धारण करते हैं।
स्वामी जी जो वात है, क्या वात से वायु हमारे अंदर अधिक चले जाते हैं, ऐसे कुछ है, क्या है?
नहीं नहीं स्वामी जी, वात दोष और वायु ये दोनों बिल्कुल डिफरेंट अलग चीजें हैं।
जी, तो वात
ये एक दोष है, इसको वात के नाम से बताया गया है, लेकिन इसके जो मतलब हम इसको देखना चाहें तो वात कोई वायु नहीं।
जी।
या कई लोग ऐसा वात दोष बढ़ जाना माने गैस, कब्ज या वो अपान वायु आदि या डकार आदि आना, इसको भी मान लेते हैं, ये नहीं है। वास्तव में जो रुक्षता, शुष्कपन, सुखापन, या फिर हम ये कहें कि जिस दोष के बढ़ने से उसके लक्षणों के आधार पे हम उसको देख सकते हैं कि जैसे वात बढ़ जाता है तो हमारी चमड़ी के ऊपर हम ऐसे नाखून मारते हैं तो चमड़ी के ऊपर सफेद सफेद से लकीरें खींच जाती हैं, ऐसे नाखून मारने पे या कोई ऐसे खींचने पे सफेद लकीरें खींच जाती है, वो वात दोष का लक्षण है। चमड़ी थोड़ी सी सांवलापन रहना, ये वात दोष का लक्षण है। इसी प्रकार से
जो झोड़ियाँ झुर्रियाँ पड़ जाती है, ये सारे उसी के लक्षण हैं?
झुर्रियाँ पड़ना तो वृद्धावस्था आती है तो उसके, लेकिन उसका भी, उसका ही एक प्रकार से लक्षण है, क्योंकि अवस्था के अनुसार भी वात पित्त कफ दोष वो होते हैं। तो जब वृद्धावस्था आती है तो वृद्धावस्था में वात दोष बढ़ जाता है, तो वात दोष बढ़ने के कारण चमड़ी में झुर्रियाँ पड़ जाती हैं, तो वो भी एक लक्षण है, लेकिन सामान्य लक्षण के अंदर हम उसको नहीं ला पाएँगे।
जी। अच्छा।
तो जो लकीरें खींच जाती हैं शुष्कपन होने के कारण चमड़ी में, वो हम उसके अंतर्गत ला सकते हैं।
हम्म हम्म।
या फिर सांवलापन जो शरीर का है, वो शरीर में ज्यादा क्रियाशीलता रहना, चंचलता रहना, या फिर ज्यादा विचार तेजी से करना, तेजी से निर्णय लेना, तेजी से कार्य करना, तेजी से चबाना खाना, या तेजी से सारे कार्यों को इस प्रकार से करने की एक आदत, या फिर इसी प्रकार से जो मीठा पदार्थ है वो अधिक मात्रा में पसंद रहे, खाने में पसंद आना, या इस प्रकार से और भी इसके बहुत सारे जो लक्षण हैं कि कभी-कभी जोड़ों आदि में दर्द या इस प्रकार होना, कभी टांचनी सी चुभने जैसी, सुई चुभने जैसी, कभी कहीं कभी कहीं ऐसे महसूस होना अवस्था विशेष के
हम्म। जी, जी और शरीर में आवाज़ भी आती कट-कट सारे जो जॉइंट है जब उठते बैठते हैं तो।
हाँ वो आवाज आनी, वो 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 सारी कंडीशन है, थोड़ा वात विकृत हो गया या वात बढ़ने के बाद की ये सारी कंडीशन है, मतलब ये लक्षण है।
हुँ।
इन लक्षण यदि हमारे शरीर में घटित हो रहे हैं, देख रहे हैं, तो इस समय वात हमारा बढ़ा हुआ है या वात दोष हमारा विकृत हुआ, ये सारी चीजें हैं।
अच्छा।
कॉन्स्टिपेशन, कब्ज की समस्या रहना, क्यों? क्योंकि शुष्कपन होता है उसका, उसके कारण क्या होता है, मल आदि सरकता नहीं जल्दी से, जिस प्रकार से मल त्याग आदि की प्रक्रिया है वो बाधित होती है, उस कारण फिर कब्ज आदि, और उस कब्ज के कारण फिर गैस डकारे आना है या फिर अपान वायु आदि वो बनती है।
हुँ। जी, जी, जी।
तो ये एक लक्षण के अंतर्गत आएगा, ऐसा नहीं कि ये अपान वायु और ये है तो ये इसके कारण ये, यही वात दोष है, ऐसा नहीं, वात दोष के कारण ये उसके साइड इफेक्ट कहें या उसके जो लक्षण है वो हैं ये।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो ये सारी चीजें हम देख सकते हैं, ये और भी इस, इस प्रकार की और भी चीजें होती हैं।
जी।
तो इन सारी कुछ चीजों को हम देख करके देख सकते हैं कि हमारे शरीर में वात दोष बढ़ा हुआ है।
जी, तो स्वामी जी जो वात रोग है, वात संबंधी जैसे हम चर्चा ही कर रहे हैं कि जो सूनापन शरीर में आ जाता है, झुन जिसको हम आम भाषा में झुनझुनी ऐसे भी शब्द प्रयोग करते हैं, तो इसको कोई दूर करने के लिए यज्ञ में कोई समाधान है?
जी स्वामी जी, निश्चित रूप से है। इसी के लिए मैं जो अभी बता रहा था, जैसे वात दोष बढ़ना, एक तो ऋतुओं के अनुसार बढ़ा, मूल रूप से प्रकृति भी है, और इस प्रकार का हमने खान पान भी ले लिया वात कारक, ये तीनों चीजें जब एक साथ एकत्रित ले तो हमारे शरीर का वात विकृत या बढ़ गया, विकृत हो गया या बढ़ गया, तो उसके कारण तात्कालिक रूप से पक्षाघात जो हम कहते हैं,
हुँ। जी। जी। ठीक है। लकवा।
पक्ष माने एक पक्ष का घात हो जाना, माने लकवा या पक्षाघात या जो भी हम कहें, उसके कारण फिर एक साथ शून्य हो जाता है शरीर और वो हो जाता है। ये तब घटित होता है जब ये बढ़ जाता है। और क्यों हुआ? एक तो आहार के कारण, तो हम आहार में जो वात कारक पदार्थ है उसका हम त्याग करें, और जो वात के सामक पदार्थ है, वात के सामक उसके विपरीत मधुर, अम्ल और लवण रस वाले जो जो पदार्थ है उसका हम सेवन करें तो वात दोष अपने आप सम अवस्था में। एक तो खान पान का हो गया, दूसरा अब वायु रूप आहार है, अब इस वायु रूप आहार को हम कैसे ठीक करेंगे? हमारे पास कोई साधन नहीं कि वायु रूप इतना बड़ा वायु है, अब उसमें हम कैसे वात दोष को कम करें। उसके लिए है यज्ञ।
अच्छा।
यज्ञ को भी करने के लिए ऋतुओं के अनुसार हवन सामग्रियों का विधान है, और उसमें जो जैसे वर्षा ऋतु है, वात की हमारी चर्चा चल रही है, जैसे वर्षा ऋतु, वर्षा ऋतु में वात दोष बढ़ जाता है वायुमंडल में, और वही आहार हम ले रहे हैं और 24 घंटे ले रहे हैं, सुबह शाम खाते पीते उठते बैठते नहाते सोते विचार करते, सब वह आहार निरंतरता के साथ ले रहे हैं।
जी।
अब इस आहार को हमें ठीक करना है तो कैसे करेंगे? तो उसको ठीक करने के लिए जो वात दोष को विशेष रूप से समन करने वाला या वात दोष को दूर करने वाली जो जो जड़ी बूटियां हैं, निर्गुंडी आदि,
हुँ।
उन जड़ी बूटियों को हम लाएं, उन जड़ी बूटियों से हम हवन करें, उन्हीं जड़ी बूटियों को हम होम करें, या मधु अम्ल और लवण रस वाले जो पदार्थ हैं उसका हम सामग्री के रूप में प्रयोग करें। तो कफ वर्धक और वात नाशक जो पदार्थ हैं उन पदार्थों से हम होम करें तो वो सूक्ष्म परमाणु रूप में कन्वर्ट होकर के वायुभूत हो जाते हैं। तो उस वायु के अंदर जो वात दोष है उसका पहले से ही समन हो जाता है और उसको जब हम श्वास के माध्यम से लेते हैं तो हमारे शरीर में भी वात नहीं बढ़ता है, तो इसके कारण हम पहले से ही बच सकते हैं। दूसरा, अब वात दोष के कारण विकृति आ गई तो उस समय भी यही करे, क्यों? क्योंकि वो वात की विकृति है, वात बढ़ा हुआ है, इस कारण से वो है, उसको हम कम कर देंगे तो ठीक हो जाता है। उसके लिए हम आहार में परिवर्तन करें और इसी प्रकार से यहाँ पे जो वायु हम ले रहे हैं 24 घंटा, उस वायु के अंदर हम निर्गुंडी आदि जो वात सामक पदार्थ हैं, वात को दूर करने वाले जो पदार्थ हैं, उन पदार्थों का हम प्रयोग करें और उन पदार्थों से हवन करने पर हमारा वह रोग विशेष रूप से ठीक हो जाता है।
जी।
तो जो वात दोष है वो वात दोष को कम करने के लिए यह एक विधा है और इस प्रक्रिया से हम वात दोष का समन करते हैं और शरीर में भी उसका समन होने से वो बीमारियां दूर हो जाती हैं।
जी। जी।
और रोग विशेष में जो रोग, उस रोग विशेष की जो हवन सामग्री दी जाती है उसका हम प्रयोग लेकर के कर सकते हैं इसमें और आराम से इसको ठीक कर सकते हैं।
जी। जी, तो स्वामी जी इसके लिए क्या-क्या औषधि होनी चाहिए, इसको आप एक बार बता दीजिए।
जी स्वामी जी, ये जो लोगों ने प्रैक्टिकली अपने जीवन में अनुभव किया है, इसका प्रयोग किया है और जिन रोगियों को ठीक किया है वो जो जड़ी बूटियां और दूसरा जो शास्त्रों में विधान है उसके आधार पे ये कुछ निर्गुंडी आदि जो वात शामक जड़ी बूटियां होती है वो तो हम ले ही ले सकते हैं, लेकिन उसके साथ साथ विशेष करके जैसे लकवा, पक्षाघात, पार्किंसन आदि जो रोग होते हैं उनके लिए जायफल है, मेढासिंगी है, मंजिष्ठ है, सर्पगंधा है, कायफल है, जटामासी है, इंद्रायण है, नागरमोथा है, दालचीनी है और मालकांगनी है।
हम्म। जी। हम्म। अच्छा।
ये कुछ ऐसी जड़ी बूटियां हैं जिसका मिश्रण बराबर मात्रा में करके और उसका हम प्रयोग ले सकते हैं। उससे अतिरिक्त जो भी वात शामक निर्गुंडी आदि जड़ी बूटियां हैं उसका हम प्रयोग कर सकते हैं। इसी प्रकार से हम अपने आहार विहार में भी परिवर्तन करें तो इस प्रकार का ये चीजों का हम प्रयोग करें तो निश्चित रूप से ये बीमारी जो है उसको हम दूर कर सकते हैं और विशेष रूप से हम इसमें लाभ उठा सकते हैं।
और कुछ अन्य औषधि जो सहज आसपास हमको मिलते हैं लेकिन पहचानते नहीं, तो उसके बारे में भी आप बता दीजिए।
जैसे अपामार्ग के बारे में मैंने बताया कि अपामार्ग ऐसी जड़ी बूटियां सब जगह पे पूरे भारत में उपलब्ध है।
जी।
इसी प्रकार से गिलोय हैं, पूरे भारत में उपलब्ध है, सब जगह पे वो मिल जाती हैं।
अच्छा।
तो ये कुछ जड़ी बूटियां हैं जिसका हम प्रयोग ले सकते हैं। निर्गुंडी भी ऐसी ही जड़ी बूटी है जो सब जगह पे उपलब्ध हो जाती हैं।
हाँ, खेतों में मिलता है।
इसी प्रकार से हमारे घर के अंदर ही जो हम मसालों का प्रयोग करते हैं उसमें भी ऐसी जड़ी बूटियां हमारे सामने रहती हैं जो वात दोष का विशेष करके समन करती हैं, जिसमें हम मिश्री लें, मिश्री आदि जो मिष्ट पदार्थ अर्थात कफ को जो बढ़ाने वाली चीजें हैं, मुलठी होती हैं उन्हें, तो उसका हम प्रयोग ले सकते हैं, मिश्री का प्रयोग ले सकते हैं, या इस प्रकार की जो भी जड़ी बूटियां हैं जो कफ को बढ़ाने वाली हो और वात का समन करने वाली हो, उन जड़ी बूटियों का हम प्रयोग ले, ले सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उसके साथ साथ इस रोग के लिए हम जो मस्तिष्क के लिए जो दी जाने वाली जड़ी बूटियां होती हैं, जैसे मालकांगनी है, ज्योतिषमती जिसको कहा जाता है, तो उसका भी हम प्रयोग ले सकते हैं।
जी।
इसी प्रकार से जो हमारे आसपास के किसानों या खेतों में जो और भी घास फूस मान करके लोग उसको उखाड़ करके फेंक दिया करते हैं, तो जैसे अपने श्रद्धेय आचार्य श्री जो टीवी चैनल के ऊपर आयुर्वेद के ऊपर विशेष रूप से जो कार्यक्रम चल रहा है उसमें, या नेट के ऊपर जाके सर्च करें, या आयुर्वेद जड़ी बूटी रहस्य नाम की जो पुस्तक है उसके अंतर्गत आप सारी इसका विवरण देख सकते हैं और उसमें अलग-अलग पौधों का पूरा विवरण और किस रूप में पाया जाता है और उसका क्या प्रयोग है उसमें सारी चीजें देखें तो उसमें जो वात सामक जो जो जड़ी बूटियां या बातें बताई हैं और आपके आसपास में 25-50 एक प्रकार की जड़ी बूटियां अवेलेबल हर जगह पे हर समय पे होती हैं, तो उसमें से हम उस पुस्तक में से देख करके जो अवेलेबल जड़ी बूटियां हैं उन जड़ी बूटियों को लेकर के हम उसका हवन Agnihotra कर सकते हैं और उसी औषधियों का धूम्र भी लेने से हमें विशेष रूप से लाभ प्राप्त होता है और वो बीमारी हमारी दूर होती है।
हम्म। जी। हम्म। जी जी। जी। कुछ ऐसे प्रयोग हुए हो जिससे लाभ इस जो इस रोगों से लाभान्वित हुए हो, ऐसे कुछ प्रयोग व्यवहार में दिखता है?
जी निश्चित रूप से स्वामी जी, हम जब से इस कार्य में लगे तब से हमने खूब सारा इस प्रकार के जो लोग कार्य कर रहे हैं कि यज्ञ के द्वारा चिकित्सा करना, यज्ञ के द्वारा रोगों को ठीक करना, इस प्रकार के जो काम है वो बहुत सारे लोग करते हैं।
हम्म।
और इसमें अपने भारतवर्ष में तो करते ही करते हैं, लेकिन भारत के बाहर भी आप देखेंगे तो 2000 से अधिक वेबसाइट हैं जो अलग-अलग Agnihotra यज्ञ के ऊपर है।
हम्म। हम्म।
उसमें भी वो लोग बहुत बड़े रूप में विदेशों में भी ये यज्ञ के द्वारा चिकित्सा करने का बहुत बड़ा एक
प्रचलन देखने को मिलता है।
प्रचलन देखने को मिलता है।
जी।
और चाइना है या भारत की ही दक्षिण में कोई कुछ ऐसी हॉस्पिटलें हैं, चाइना में एक हॉस्पिटल है, इसी प्रकार अमेरिका में भी कुछ ऐसा है जहाँ पे हॉस्पिटलों में भी इसका प्रयोग किया जाता है।
हम्म।
और पक्षाघात की हम जो बात करें पैरालाइसिस तो उसके लिए भी बहुत सारे लोगों ने, जैसे शांति कुंज से लेकर के अलग-अलग लोगों ने इसके ऊपर काम किए हैं और उसके जो रिजल्ट आए हैं वो बहुत ही आश्चर्यजनक।
अच्छा। जी जी जी। हम्म।
और हमने भी जो काम किए उसको मैं आपके सामने ये कुछ कई सारी रिपोर्टें हैं जिसका मैं खाली आपके सामने ऐसे ही मैं नाम पूर्वक आपके सामने रखना चाहूंगा।
जी। जी। हम्म हम्म।
इसका हमने पूरा डेटा एनालाइज किया है और इन इसमें उनका पहले की रिपोर्टें हैं, बाद की रिपोर्टें हैं, कौन सी चिकित्सा क्या आहार विहार से लेकर के जो परिवर्तन किया उसमें जैसे मैंने आपको बताया उसी प्रकार का आहार विहार है, लेकिन उसके साथ साथ जैसे ये नीता बहन जी हैं, कोकिला बहन जी हैं, इसी प्रकार ये शांता बहन जी हैं, इस प्रकार से ये, ये अमर भाई जी हैं और श्रीमती आशा आशा जी हैं और फोरम प्रकाश जी हैं और ये अशोक जी हैं।
जी। हम्म बात की भी। जी। हम्म हम्म। जी। हम्म। जी।
तो इस प्रकार से बहुत सारे रोगियों के ऊपर ये ऐसे रोगी हैं जो पैरालिसिस, पार्किंसन आदि रोगों से ग्रस्त थे और उन्होंने यज्ञ चिकित्सा ली और यज्ञ चिकित्सा लेकर के उन्होंने स्वास्थ्य लाभ उठाया और अपने रोगों को ठीक किया।
जी। जी।
ऐसे ये रोगी का प्रैक्टिकली हमारे साथ पहले के डेटा, बाद के डेटा और उनके पूरा का पूरा जो विवरण होता है वो हमारे पास है और वो रोगी भी हैं। तो हम ये भी नहीं कह सकते हैं कि जो है यज्ञ के द्वारा, जैसे सामान्य रूप से लोग कहते हैं कि यज्ञ के द्वारा कैसे रोग ठीक हो सकता है, तो इसका रोग ठीक होने का एक सूक्ष्म लेवल पे एक काम करता है और ये जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट हमें खास करके बताती है और जो लोगों का प्रैक्टिकली अनुभव है वो बताता है कि निश्चित रूप से ये जो सुन्न हो जाना, लकवा आदि रोग है वो निश्चित रूप से 100% ठीक होते हैं।
जी जी जी।
बेशक हमें सही विधि, सही तरीका, सही जड़ी बूटियों से हमें करना चाहिए। तो इस प्रकार से करेंगे तो निश्चित रूप से मुक्ति पाएंगे। हमारे पास ये लोगों का अनुभव भी है, लोगों के ऊपर प्रैक्टिकल किया हुआ भी है। आप करेंगे तो आप भी पाएंगे। तो आप भी इस जड़ी बूटियों से प्रयोग करिए और अपने रोगों से मुक्ति पाइए और अपनी जो याज्ञिक संस्कृति है उस याज्ञिक संस्कृति से जुड़िए।
तो परस्पर चर्चा के माध्यम से हमने यह जाना कि शरीर में जो शून्यतापन आ जाती है, अकड़न जकड़न आ जाती है और कहीं ना कहीं वो फिर धीरे धीरे बढ़ते हुए पक्षाघात के रूप भी ले लेते हैं, जिसके कारण से अभी जैसे पूज्य स्वामी जी बता रहे थे कि पूरी दुनिया में डब्ल्यू एच ओ के माध्यम से यह रिपोर्ट मिली है कि इससे करीब 28% ऐसे लोग हैं जो ग्रसित है कहीं ना कहीं। तो ऐसे जो रोग जिसका बाहर हम जब देखते हैं एलोपैथी या अन्य और जो अलग-अलग विधाएं हैं तो उसमें कहीं ना कहीं इसका प्रभाव बहुत ही कम मिलता है। तो ऐसी स्थिति में जो यज्ञ चिकित्सा है, इस चिकित्सा के माध्यम से इन रोगों का अच्छा प्रभाव देखा गया है। इन रोगों से जैसे अभी पूज्य स्वामी जी बता रहे थे कि बहुत सारे लोग इससे लाभान्वित हुए हैं। तो यदि किसी को इस प्रकार की समस्या है, दिक्कत है, तो वो अपनी जो ऋषि परंपरा, जो यज्ञ कर्म है, उसको करके अपनाकर स्वयं अनुभव लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो ऐसे ही आप इस कार्यक्रम में बने रहिए। हम नए-नए यज्ञ से संबंधित जो अलग अनुसंधान शोध है या जो प्रैक्टिकल व्यवहार में हुए हैं, तो उन सभी विषयों को लेकर प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए सभी को नमस्ते।